नमस्कार, मैं हूं मनोहर मनोज, पुनः कार्यक्रम Satya Asatya और ARDHASATYA में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अमेरिका में हुए राष्ट्रपति चुनाव और अभी बिहार में हो रहे विधानसभा चुनाव, इन दोनों में क्या साम्यता है। दोस्तों, ये दोनों चुनाव यानी कि एक दुनिया की सबसे बड़ी महाशक्ति के सर्वोच्च कार्यकारी अध्यक्ष पद यानी राष्ट्रपति का चुनाव और दूसरा दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के एक बेहद महत्वपूर्ण राज्य बिहार में हो रहे विधानसभा चुनाव। दोस्तों, ये दोनों चुनाव कहीं न कहीं उस कोरोना काल में हो रहे हैं जिस कोरोना महामारी से पूरी दुनिया पिछले छह महीने से बिल्कुल अस्त व्यस्त और संत्रस्त रही है। सरकारों के बिल्कुल जो है पेशानी पर बल पड़ गए। एक ऐसी महामारी आई, एक ऐसी आपदा आई जो केवल स्वास्थ्य को लेकर के चुनौतीदायक नहीं थी, जो केवल लोगों के सेहत को लेकर के चिंताजनक नहीं थी, बल्कि एक ऐसी महामारी, एक ऐसी अस्पृश्यता वाली बीमारी, एक ऐसी छुआछूत वाली बीमारी, एक ऐसी कंटेजियस डिजीज जो केवल एक जगह पे लोकलाइज नहीं थी, एक जगह से चली और पूरी दुनिया में फैल गई। चीन के वुहान प्रांत में उपजी यह बीमारी चीन से न जाने दुनिया के किस किस देशों में इस कदर कहर मचा रखी, इस कदर गदर मचा रखी कि सारी दुनिया की मानवता जो है बिल्कुल हाल बेहाल हो गई। हम आम तौर पे लोकतंत्र में सरकारों की बात बात पर आलोचना किया करते हैं। यह ठीक है कि सरकारों में कई सारी चीजें ऐसी होती हैं जिसको लेकर के वो आलोचना का पात्र बनती हैं। कभी उनकी निरंकुशता दिखती है, कभी उनकी लापरवाही दिखती है, तो कभी उनकी जो है एक तरह से उनकी असंवेदनशीलता दिखती है, तो कहीं पर उनका भ्रष्टाचार दिखता है, तो कहीं पर उनका दुर्व्यवहार दिखता है। दोस्तों, ऐसे में जो अमेरिका में चुनाव हुआ, जिस तरीके से वहां के मौजूदा राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को एक तरह से कोरोना को लेकर के जो लोगों में असंतोष था, जो लोगों में एक तरह से एक तरह से जो है रोष था, कहीं ना कहीं इसका शिकार उन्हें बनना था। यह ठीक है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना को लेकर के भी कुछ गलतियां की। हालांकि अमेरिका एक संघीय गणराज्य है जहां पर कि स्वास्थ्य जैसे मसले स्थानीय और प्रांतीय सरकारों के जिम्मे ज्यादा होते हैं, परंतु चूंकि यह एक पैंडेमिक था, एक महामारी थी, ऐसे में अमेरिकी राष्ट्रपति को जिस तरीके से चाक चौबंदी और कोरोना महामारी को लेकर के जो तुरंत और त्वरित एक्शन मोड में आना चाहिए था, उसको लेकर के उन्होंने जरूर कुछ ढिलाई बरती। वो बार-बार ये कहते रहे कि यह चीन से उपजी हुई एक तरह से आपदा है, तो हम इसको लेकर के इतना ज़्यादा प्रोएक्टिव क्यों हों।
प्रोएक्टिव होना ज़रूरी था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो चीन से आई इस महामारी को छुआछूत से या फर्दर आउटब्रेक से बचाना था। उसको लेकर के कहीं ना कहीं कुछ रणनीतिक गलतियाँ की। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप एक ऐसे राष्ट्रपति थे जिसमें अमेरिका के अपने हित को लेकर के ज़्यादा फैसले लेने की कवायद की गई। आमतौर पे अमेरिका पूरी दुनिया के सिटीजन को, पूरी दुनिया के पब्लिक ओपिनियन को लेकर के चलता है, क्योंकि कहीं ना कहीं यूनिपोलर वर्ल्ड में पूरी दुनिया अमेरिका से एक आशाएँ और आकांक्षाएँ लगाई रहती हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने वो सारे फैसले किए जिसमें केवल और केवल अमेरिका के हित को देखने की बात थी। यह ठीक था कि डोनाल्ड ट्रंप कोई एक निहायत और बेहद राजनीतिक पृष्ठभूमि के व्यक्ति नहीं थे, उनका कहीं ना कहीं एक पुराना बिजनेस बैकग्राउंड था। लेकिन रिपब्लिकन पार्टी ने जब पिछले चुनाव में हिलेरी क्लिंटन डेमोक्रेट के उम्मीदवार के बरक्स जब इनका चुनाव किया, तभी से ये विवादों के घेरे में आए। अपने बयानों के जरिए, अपने विवादों के जरिए और कहीं ना कहीं अमेरिका के प्रति एक ज़्यादा प्रो एक्टिव और प्रो नेशनल स्पिरिट रखने की वजह से पिछले चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप को अप्रत्याशित रूप से विजय मिली, जबकि उनके विजय के इम्कान नहीं थे। और आमतौर पे अमेरिका में जब कोई राष्ट्रपति बनता है तो वह केवल एक बार के लिए ही राष्ट्रपति पद की अपनी ख्वाहिश नहीं पूरी करता है, बल्कि वो अगली बार भी राष्ट्रपति पद पे निर्वाचित होने का स्वप्न देखने लगता है। और यही हमने देखा कि पिछली बार बराक ओबामा भी चुनाव जीतने के बाद दूसरी बार राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित हुए। उससे पूर्व जॉर्ज बुश भी चुनाव जीतने के बाद वो दूसरी बार पुनः राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित हुए और ठीक उसके पूर्व बिल क्लिंटन भी मोनिका लेविंस्की के सेक्स स्कैंडल में पड़ने के बावजूद भी दोबारा चुनाव में निर्वाचित हुए। तो उस तरह से डोनाल्ड ट्रंप की भी एक ख्वाहिश थी कि वो अमेरिका की दूसरी बार रहनुमाई करें, लेकिन कहीं ना कहीं इस कोरोना के मद्देनजर उपजे जनसंतोष, बेहाली, अमेरिका में वो भीषण आर्थिक तबाही, बेरोजगारी ने कहीं ना कहीं जनमत को उनके खिलाफ खड़ा किया। और इस बात की उम्मीद लगाई जा रही थी कि कहीं ना कहीं जो उनके बरक्स डेमोक्रेटिक पद पे जो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार हैं मिस्टर बिडेन, उन्हें इस कोरोना के मद्देनजर विजयश्री मिल जाए। और करीब करीब हुआ भी यही। हालाँकि अभी भी उसको लेकर के जो है अमेरिकी राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर के सस्पेंस बना रहा। बढ़त तो बिडेन को ही मिली है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप अभी भी बयान देने से बाज नहीं आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि वो अमेरिकी सर्वोच्च न्यायालय का, अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएँगे। मुझे लगता है कि एक अमेरिकी राष्ट्रपति पद के व्यक्ति के लिए एक बड़ा ही हल्का और खोखला बयान है। मुझे लगता है कि जब चुनाव हुआ है, जब अमेरिका में जो एक हाई टेक सर्वाधिक शक्तिशाली और सबसे पुराने लोकतंत्र का एक तरह से प्रतिनिधि देश होने के नाते चुनाव में इस तरीके की गड़बड़ी हो, इस बात की उम्मीद नहीं लगाई जा सकती है। तो ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप का यह बयान हल्का लगता है और बड़ी जल्द हमें वहां पर एक नए राष्ट्रपति को पद पर आते देखना पड़ सकता है। लेकिन दिलचस्प बात यह होगा कि जो अभी चीन को लेकर के पूरे दुनिया में तनाव फैला है, वह चीन जिसके जरिए पूरी दुनिया में यह कोरोना पेंडेमिक आया, वह चीन जो अपने सभी पड़ोसी देशों के साथ सीमा विवाद में उलझा पड़ा है, वह चीन जो पूरी दुनिया में प्रभुत्व बनाए रखने के लिए नए तरीके से सुपर पावर बनने के लिए और अपनी दुनिया में व्यापारिक मोनोपोली को बनाए रखने के लिए तमाम तरह के हथकंडे रच रहा है। ऐसे में दुनिया में सामरिक रूप से सर्वाधिक शक्तिशाली देश अमेरिका किसी न किसी बहाने उस पर अंकुश लगाने का काम भी कर रहा है, चाहे वो समुद्री शक्ति संतुलन के जरिए हो या चीन की जो है पड़ोसी देशों के जरिए घेराबंदी के जरिए हो या एशिया के दूसरे महाशक्ति भारत के जरिए रणनीतिक गठबंधन करके जरिए करने के जरिए हो। तो ऐसे में यह देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि अमेरिका के आगामी जो राष्ट्रपति जो बिडेन होंगे वह चीन को लेकर के कौन सी रणनीति अपनाते हैं और इस कोरोना पेंडेमिक जिसका कहर और जिसका असर अभी पूरी दुनिया में समाप्त नहीं हुआ है, जबकि वो आज भी आंख मिचौनी कर रहा है, कभी वो तेज हो रहा है, कभी मंद हो रहा है, फिर कभी तेज हो रहा है। तो आज पूरी दुनिया के समक्ष जो कोरोना को लेकर के जो चौतरफा चुनौती आई है, वह चुनौती जो केवल न केवल स्वास्थ्य को लेकर के है बल्कि अर्थव्यवस्था को लेकर के है, पूरी दुनिया में पर्यटन को लेकर के है, व्यापार को लेकर के है और पूरी दुनिया को एक नई पटरी पर लाने को लेकर के है। ऐसे में अमेरिका में होने वाला नया राष्ट्रपति पूरी दुनिया में शक्ति और सत्ता के संतुलन को किस तरीके से साधता है, यह देखना दिलचस्प होगा। दोस्तों, चूंकि अमेरिका में इस कोरोना के मद्देनजर हुए राष्ट्रपति के चुनाव में मौजूदा राष्ट्रपति को हार की मुंह खानी पड़ी है, ऐसे में बिहार में हो रहे चुनाव में इस बात की उम्मीद लगाई जा रही है और कहीं ना कहीं ग्राउंड से जो रिपोर्टें मिल रही हैं कि वहां के मौजूदा नीतीश सरकार के खिलाफ पब्लिक में रोष उपजा है। दोस्तों, हम बताते चले कि बिहार में जो ये विधानसभा चुनाव हो रहा है, कहीं ना कहीं उसमें मौजूदा पंद्रह साल बनाम पिछले पंद्रह साल की एक तुलना भी हो रही है। जो अभी आज इस सरकार को जो प्रमुख रूप से चुनौती मिल रही है वह राजद की तरफ से मिल रही है, महागठबंधन की तरफ से मिल रही है, जिसमें राजद के अलावा कांग्रेस पार्टी और वहां के तमाम वामपंथी दल शामिल हैं। और उन्होंने नीतीश सरकार, जो मौजूदा नीतीश सरकार है, उसके खिलाफ चुनौती दी है। और चुनौती किन मुद्दों को लेकर के दी है? बेरोजगारी को लेकर के दी है, शिक्षा को लेकर के दी है और अभी मौजूदा समय में चल रही महंगाई को लेकर के दी है। दोस्तों, जब भी चुनाव होता है तो तत्कालीन रूप से और समकालीन रूप से जो मुद्दे बड़े तेज होते हैं, बड़े तीव्र होते हैं, कहीं ना कहीं वो चुनावों का भी मुद्दा बनता है। और चुनाव में पिछले पाँच सालों के सरकारों के प्रदर्शन पर पूरी समवेत समीक्षा नहीं हो पाती है, क्योंकि लोगों की मेमोरी जो होती है वो अल्पकालीन होती है। तो कहीं ना कहीं मौजूदा परिस्थिति में जो खास करके कोरोना के मद्देनज़र बिहार में भी उपजा, जैसे कि प्रवासी मजदूरों का आगमन हुआ, लेकिन कंटेजियस डिजीज होने के चलते प्रवासी मजदूरों को राज्य में आने को लेकर के नीतीश कुमार ने नरमी नहीं बरती और कहीं ना कहीं उन्हें एक तरह से अंकुश लगाने का काम किया। उसकी वजह से वहाँ के जनजीवन में और खास करके वो 30 लाख प्रवासी मजदूर जो इस आपदा काल में, जो इस विपदा काल में कहीं ना कहीं अपने घरों की ओर कूच करना चाहते थे और उन्हें उस तरीके की सुविधा नहीं मिली। सारी पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद थे, इक्का दुक्का जो ट्रेनें, स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही थी, उसमें भी सफ़र करने को लेकर के तमाम बंदिशें केंद्र सरकार के भी तरफ से और राज्य सरकारों के तरफ से भी लगाई गई। लोग पैदल चलकर, साइकिल पर चलकर, कहीं ट्रेनों में, ट्रकों में और कहीं भी छिपकर, घुसकर या जैसे तैसे लोग रास्ता लांघते दिखे और अपनी जान बचाने को लेकर के लोग आतुर दिखे। तो ऐसे में इस कोरोना काल में जो बिहार में जो ये बदहाली आई है, कहीं ना कहीं चूंकि चुनाव बिहार में हो रहे हैं तो इस आपदा की मार बिहार में चुनाव लड़ने वाले सत्ताधारी दल को देखने को मिल रही है और कहीं ना कहीं एक तरह से पब्लिक में आउटरेज भी दिख रहा है। दोस्तों, बताते चले कि जो आज नीतीश सरकार को जो चुनौती जिस महागठबंधन के तरफ से मिल रही है, उस सरकार का ट्रैक रिकॉर्ड बेहद खराब था और उसके बरक्स नीतीश सरकार को जो है हमेशा एडवांटेज है। लेकिन मौजूदा समय में यह सरकार बेरोजगारी को लेकर के और शिक्षा के फ्रंट पे जिसमें नीतीश कुमार की सरकार की जो जो प्रदर्शन है वो लाचार रही, एक तरह से लचर रही, उस प्रदर्शन को भी विपक्ष ने इस बिहार के विधानसभा चुनाव में प्रमुख मुद्दा बनाया और उनके मैनिफेस्टो में यह बात प्रमुखता से शामिल हुई कि अगली सरकार, जो नई सरकार आएगी विपक्ष की, वह 10 लाख लोगों को सरकारी रोजगार देगी। कहीं ना कहीं लोगों में एक मैसेज गया है, कहीं ना कहीं लोगों में यह मैसेज गया है कि हमें नौकरी जो है प्राप्त होगी और इस बेरोजगारी में हमें एक तरह से बहुत बड़ी राहत मिलेगी। लेकिन दोस्तों, ये समझदार वोटरों पर निर्भर करता है कि कोई भी सरकार जादू की छड़ी लेकर के नहीं आती है। कोई भी सरकार जो जो राज्य की जो मौजूदा स्थिति और परिस्थिति होती है, उसी परिस्थिति में जो उसे राजस्व प्राप्त होता है, उसी राजस्व के जरिए, उसी तंत्र के जरिए और वही स्थिति और परिस्थिति के जरिए ही लोगों को राहत देने का कार्य करती है। तो ऐसे में जो मैनिफेस्टो में जो बातें कही जाती हैं वो कहीं ना कहीं चुनाव में उन तमाम बड़बोले बयानों की तरह है कि everything is fair in love and war and also fair in the electoral politics. तो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में तरह तरह के वादे और जुमले किए जाते हैं, खास करके विपक्ष द्वारा ज़्यादा किए जाते हैं, क्योंकि उन्हें सरकार पर स्कोर करना होता है। तो ये जनता जनार्दन पर निर्भर करता है कि वो किसे लेकर के अपनी समझदारी वाला मत जो है प्रदान करती है। यह भी सही है कि डेमोक्रेसी में एक एंटी इनकम्बेंसी का भाव होता है, जो मौजूदा सरकार होती है उसके खिलाफ कहीं ना कहीं असंतोष उकरता है।
उभरता है और नयों के प्रति आस जगती है। लेकिन जो तेजस्वी यादव जिस महागठबंधन का नेतृत्व कर रहे हैं, जो बिल्कुल अभी एक युवा हैं और कहीं ना कहीं एक डायनेस्टी के प्रतीक हैं, जिनमें अभी वह पॉलिटिकल मैच्योरिटी अभी देखा जाना बाकी है, उनके शिक्षा को लेकर के भी काफ़ी चर्चा हुई, लेकिन उन्होंने अपने चुनावी कैंपेन को बड़े ही संतुलन के साथ, बड़े ही संयम और संयत भाषा में एक तरह से अपने कैंपेन को अंजाम दिया। और जो खबरें आ रही हैं, जो रिपोर्टें आ रही हैं, जो जो रिपोर्ट पहले यह आ रही थी कि वहां पर एनडीए को ही वॉकओवर मिल सकता है, वह रिपोर्ट अब बिल्कुल उल्टी पड़ गई है। कहीं ना कहीं एंटी इनकम्बेंसी और मौजूदा जो समकालीन और तत्कालीन जो परिस्थिति है, जो अमेरिकी चुनाव में देखने को मिला, वही अगर बिहार चुनाव में भी देखने को मिलता है तो हमें लगता है मौजूदा सरकार को हार का भी सामना करना पड़ सकता है या उनके सीटों में भारी कमी आ सकती है। लेकिन अभी जस्ट दूसरे चरण का चुनाव हुआ है, एक चरण अभी और होना बाकी है और उसके तहत जो 10 तारीख को चुनाव का जो अंतिम फैसला आएगा उस पर यह मुहर लगेगी कि 15 सालों का जो ये सुशासन था, ये नीतीश का जो सुराज था, वह पिछले 15 सालों पर तो भारी था, लेकिन मौजूदा स्थिति में कहीं ना कहीं वह विफल होता दिखा। कहीं ना कहीं उसे यह लगा कि लोगों की इससे आस और ज्यादा थी। कहीं ना कहीं कोरोना के जरिए रातों रात किए गए लॉकडाउन से जो उभरा महाजन असंतोष था, वह कहीं ना कहीं इस चुनाव में भी लोगों में एक तरह से जनसंतोष के रूप में उभर कर एनडीए के खिलाफ मतदान करने में परिवर्तित न हो गया हो, इस बात का तो पूरा अंदाजा 10 तारीख को ही लगेगा। लेकिन अगर नीतीश कुमार सरकार के अगर प्रदर्शनों के तमाम मोर्चों पर देखें तो यह सरकार बिहार के आधारभूत संरचना के निर्माण में उसी तरीके से काम करती रही है जिस तरीके से इसने 15 साल पहले आकर के शासन में काम करना शुरू किया था। आज वह सड़क, बिजली और पानी का पूरा नेटवर्क बिछ चुका है। ठीक है, रोजगार और शिक्षा और महंगाई ये तत्कालीन और आज के मुद्दे हैं। इस मुद्दे पर किसी भी नई सरकार को चुनौतीपूर्ण रूप से काम करना होगा। अगर नीतीश कुमार की भी सरकार यदि वहां दोबारा बनती है तो वह भी रोजगार, शिक्षा और महंगाई को अपना प्रमुख प्रायोरिटी बनाएगी। अगर दूसरी सरकार भी आती है तो कहीं ना कहीं वो मौजूदा जनसंतोष का परिणाम होगी और उसे भी इस चुनौती को पार पाना आसान नहीं होगा। ऐसे में जबकि राजनीतिक नेतृत्व जो है अभी अनुभवहीन है और पूरा जो सरकार का और पार्टी का जो वर्क कल्चर है, वह वर्क कल्चर पहले से ही जंगल राज को लेकर के और तमाम चीज़ों को लेकर के बदनाम रहा है। अगर उन्हें नई जिम्मेवारी मिलती है तो कैसे अपने को इस नए चुनौतियों के साथ, नए वादों और मुद्दों के साथ अपने आप का समायोजन करेंगे, यह देखना दिलचस्प होगा। बहरहाल भाजपा नीतीश का जो ये गठबंधन है वह भी कई सारे अंतर्विरोधों का शिकार बताया जा रहा है। तो ऐसे में चुनाव के परिणाम पर सबकी टकटकी लगी रहेगी। अमेरिका में जो चुनाव हुआ उसका परिणाम तो कमोबेश आ गया, बिहार के भी चुनाव का परिणाम कमोबेश 10 तारीख को आ जाएगा और फिर उसके बाद यह पता चलेगा कि सचमुच कोरोना ने सरकारों के लिए भी जीना बेहाल कर दिया है। क्योंकि कोरोना सरकारों की एक तरह से उपज नहीं है। सरकारों को तो केवल इस इस महामारी से या इस महाआपदा से कैसे पार किया जाए, इस चुनौती को झेलना है। बाकी कोरोना की जो उत्पत्ति जो है कैसे हुई है यह लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये बात सही है कि किसी भी सरकार को इस कोरोना से निपटने के लिए न केवल धैर्य, न केवल उनमें जन संवेदनशीलता, बल्कि अपने आप पर आत्मनियंत्रण रखना भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि भ्रष्टाचार एक ऐसी समस्या है जो हर समय घटित होती रहती है। आज इस महाआपदा के, महाराहत के दौर में भी अगर भ्रष्टाचार पर नियंत्रण नहीं होगा तो राहत देने का काम जो है वो परवान नहीं चढ़ पाएगा। तो ऐसे में जो आज सरकार के तमाम फंड कोरोना राहत पर अलग अलग रूपों में जो खर्चे जा रहे हैं, वो भ्रष्टाचार के शिकार न हो, वे भ्रष्टाचार के आरोपों की एक तरह से एक तरह से उन पर वार न लगे, इसको लेकर के सरकारों को एक तरह से इस चुनौती से बहुत मुस्तैदी से, बड़े ही ईमानदारी से और बड़े ही आत्मनियंत्रण से काम करना होगा। बहरहाल अमेरिका के चुनाव का परिणाम आ चुका है, बिहार के चुनाव के परिणाम पर सबकी नज़र लगी हुई है। हमें भी इस वक्त का इंतजार होगा, तब तक हम इंतजार करते हैं। फिर किसी मुद्दे पर, फिर किसी सवाल पर हम फिर आपसे रूबरू होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद, सब।